चलिए आज शिरुवात करते हैं एक सवाल से अगर मैं आप से पूछू कि जेंडर कितने होते हैं तो आपका जवाब क्या होगा? नॉर्मली मेल और फीमेल लेकिन असल में ये जेंडर का बहुत सीमित दायरा है अब मैं आप से कहूँ कि जब आप कोई फॉर्म भरते हैं ये अपने बारे में जानकारियों को लिखते समय जेंडर वाले खाने में आपको कितने ओप्शन दिये जाते हैं तब आपका जवाब होगा मेल, फीमेल और अदर्स आप सुन रहे हैं Unbound Script और आज हम आपको इसी अदर्स में डाल दिये जाने वाले जेंडर्स पर चर्चा करने वाले हैं जो असल में सिर्फ अदर्स नहीं हैं बलकि हमारे और आपकी ही तरह उनकी भी पहचान है अकसर जब हम जेंडर्स शब्द सुनते हैं तो मेल और फीमेल तक ही सिमट कर रह जाते हैं लेकिन असल में जेंडर्स सिर्फ मेल और फीमेल की बाइनरी तक सीमित नहीं है बलकि इसका एक पूरा स्पेक्ट्रम है और इसी स्पेक्ट्रम में आता है LGBTQ Community जी हाँ वही समुदाय जिसका जिक्र हमारी जेंडर की परिभाशा से गायब होता है उन्हें ऐसे देखा जाता है मानों वो किसी दूसरी दुनिया से आये हो उनके साथ ऐसा बरताव किया चाता है मानों उन्होंने कोई बड़ी गलती कर दी हो और इसी का नतीजा है कि LGBTQ समुदाय के साथ तमाम सोशल इस्टिक्मा और पक्षपाद भरा रवया समाज पर हावी रहता है दोस्तो अब सवाल उठता है कि LGBTQ समुदाय क्या है? कौन से लोग इस समुदाय में शामिल होते हैं और इस शब्द का क्या मतलब होता है? सबसे पहले बात करते हैं LGBTQ के हर अक्षर की क्योंकि यहां हर एक अक्षर अपने आप में एक समुदाय है जैसे L लेस्बियन, G गे, B बाइसेक्शुल, T ट्रांसजेंडर, Q क्वेर इस तरह हर एक अक्षर अलग-अलग समुदाय को दिखाता है, जिनें एक साथ LGBTQ कम्यूनिटी कहा जाता है इसी LGBTQ समुदाय को समलैंगिक समुदाय भी कहा जाता है फिर सवाल उठता है कि समलैंगिकता का क्या मतलब होता है? तो जनाब इसका मतलब है किसी भी समान लिंग के व्यक्ति के साथ यौम आकर्शन समलेंगिकता कहलाता है जैसे मैंने आपको बताया कि LGBTQ का हर एक अक्षर एक समुदाय को बताता है जैसे L, लेस्बियन लेस्बियन का मतलब होता है किसी लड़की या महिला का समान लिंग के प्रति आकर्शन इसमें दोनों पार्टनर महिला ही होती है कई बार ऐसा भी हो सकता है कि एक महिला का बरता और लुक पुरूश जैसा हो या ऐसा नहीं भी हो सकता दोस्तों दूसरा अक्षर है जी यानि गे इस शब्द का इस्तेमाल उनके लिए किया जाता है जो एक आदमी होकर आदमी की तरफ आकरशित होते हैं अक्षर गे शब्द का इस्तेमाल समलेंगिक समुदाय के लिए भी किया जाता है तीसरा अक्षर है B यानि बाइसेक्शुल इसमें किसी महिला या पुरूष को दोनों ही लिंगों के प्रती आकर्शन होता है मतलब जब किसी पुरूष या महिला को पुरूष या महिला दोनों से ही योन आकर्शन हो जाता है ऐसे में बाइसेक्शुल पुरूश या महिला दोनों हो सकते हैं वही चौथा अक्षर है ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर से मतलब ऐसे लोगों से है जो वैस्क होने पर जन्म के समय बताये गए जन्डर से अलग महसूस करते हैं उदाहरन के लिए जन्म के समय डॉक्टर किसी बच्चे को मेल सेक्स एसाइन करता है लेकिन उम्र बढ़ने के साथ वो बच्चा लड़के या पुरूश की तरह महसूस ना करके लड़कियों की तरह महसूस करने लगता है यही चीज इसके उलट भी हो सकती है जैसे डॉक्टर जन्म के सेमें बच्चे को लड़की बताए लेकिन उम्र के साथ साथ उसके अंदर भावनाएं लड़कों की तरह बिक्सित होने लगे ऐसे में इन्हें ट्रांसजेंडर कहा जाता है दोस्तो पांचवा अक्षर है क्वेर क्वेर के अंदर सभी LGBTQ समदाय को शामिल किया जाता है इसे ऐसा समझा जा सकता है कि जो भी इंसान ना अपनी पहचान तैकर पाए और ना ही अपनी शारीरिक चाहत यानि वो खुद को ना पुरूश, ना महिला या ट्रांसजेंडर मानते हैं और ना ही लेस्बियन, गे या बाइसेक्शुल तो उन्हें ही क्वेर कहा जाता है दोस्तों इस तरह देखें तो जेंडर का एक समर्द खाचा प्रकेती ने बनाया है लेकिन समाज अपने पूर्वा ग्रहों की वज़े से अभी जंडर के कई रंगों को अपनाने से हिच किचाता है सद्यों से ये धारना आज भी कायम है कि जंडर की परिभाशा में सिर्फ मेल और फीमेल आते हैं इसलिए जरूरी है कि हम और हमारी आगे की पेडियों को इस आधे सच और आधे जूट के फेर में ना पढ़ने दें बलकि उनकी जगा तारकिक और वैग्यानिक बातों को ही अपनी राय बनाने का आधार बनाएं जंडर की इस बहुरंगी दुनिया में आगे की भागबे हम जानेंगे LGBTQ समुदाय से कुछ जुड़े हुए सच और कुछ दिलचस्प बाते सुनते रहिए Unbound Script